Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको इस video में बताऊंगी कि कैसे आप खतरनाक रंगों और केमिकल से अपने बालों की देखभाल करें। रंगों के त्योहार holi में कुछ ही दिन बाकी हैं, इसलिए हम आपको कुछ ऐसे टिप्स बता रहे हैं जिनकी मदद से आप अपने बालों को holi के केमिकल युक्त रंगों से डैमेज होने से बचा सकते हैं। Holi आते ही सबको टेंशन होने लगती है कि बालों की देखभाल कैसे करें। रंगों में इतने केमिकल्स होते हैं कि उनसे बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं या फिर झड़ने लगते हैं। यहाँ मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बता रही हूँ जिनसे आप केमिकल युक्त रंगों से अपने बालों को बचा सकते हैं। Holi खेलने का असली मजा तब आता है जब बेफिक्र holi खेली जाए, लेकिन जब बात बालों और स्किन की आती है तो जैसे दिमाग में एक नई टेंशन ही जन्म ले लेती है। बालों को रंगों के दुष्प्रभाव से बचाने के लिए लाखों जतन करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे बालों में रंग लग ही जाता है। अब बालों में रंग जाने से तो हम नहीं रोक सकते, तो फिर क्या ना करें, इनकी सुरक्षा का पूरा इंतजाम क्यों ना कर लिया जाए। यहाँ हम आपको कुछ आसान से टिप्स बता रहे हैं जिनसे आप अपने बालों को काफी हद तक holi के केमिकल युक्त रंगों से बचा सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट video आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आइए video शुरू करते हैं। Holi खेलने से पहले नंबर एक, holi खेलने से पहले अपने बालों में अच्छी तरह से तेल की मसाज कर लें। मसाज के लिए सरसों या नारियल के तेल का इस्तेमाल करें तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि बालों द्वारा नारियल या सरसों के तेल को सोख लिए जाने के बाद भी यह बालों की ऊपरी परत पर रहता है। इस तरह से यह holi के रंगों को बालों के अंदर जाने से रोक देता है। नंबर दो, तेल लगाने के अलावा बालों को आप किसी स्कार्फ या बंदाना के जरिए कवर कर लें। इससे आपके बालों में रंग जा ही नहीं पाएगा। बस फिर आप बेफिक्र होकर holi खेल सकते हैं। नंबर तीन, आप बालों पर रूट मास्क भी लगा सकते हैं। यह मास्क स्कैल्प को ड्राई होने से रोकता है और रंगों में मौजूद केमिकल से भी बचाव करता है। नंबर चार, बाजार में कई ऐसे मसाज ऑयल हैं जिनसे केमिकल्स में मौजूद होते हैं, इसलिए एसेंशियल ऑयल्स का इस्तेमाल करें।
नंबर पाँच, दो मुहे बाल या स्लिप्ड एंड्स है तो होली से एक दो दिन पहले ही ट्रिम करवा लें। स्लिप्ड एंड्स बालों को ड्राई कर देते हैं। होली खेलने के बाद बालों की देखभाल। नंबर एक, अगर बालों में रंग चला गया है तो सबसे पहले किसी कपड़े से बालों को झाड़ लें ताकि अतिरिक्त रंग झड़ जाए। अब बालों को पहले गीला करें और हर्बल शैम्पू लगाएँ। धीरे धीरे से मसाज करें। कुछ देर से ऐसे ही इसे छोड़ दें। फिर से मसाज करें और अच्छी तरह से बालों को धो लें। नंबर दो, मार्केट में मौजूद शैम्पू के अलावा आप चाहें तो घर पर बने शैम्पू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाल धोने के बाद एक मग पानी में दो तीन नींबू का रस निकालें और बालों में अच्छी तरह से लगाएँ। थोड़ी देर मसाज करने के बाद साफ पानी से अपने बालों को धो लें। नंबर तीन, होली के रंग बालों में जाने से उनका झड़ने का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए रोजाना तेल से जड़ों की मालिश करें। हफ्ते में एक दिन सिर में मेहंदी लगाएं। नंबर चार, इसके अलावा दही, शहद और कॉफी का मिश्रण भी बालों में लगाया जा सकता है। इससे बालों का कलर को रिस्टोर होगा ही, जरूरी पोषण भी मिलेगा। अगर आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ इस video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। बाय।